हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Chandra STUDY POINT पर। मैं हूं chandrakant pandey और आप देख रहे हैं Chandra STUDY POINT। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, विज्ञान के मैं आज तीस बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आया हूँ जो deled प्रथम सेमेस्टर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आइए चैनल को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, वे वस्तुएं जिनका निर्माण प्रकृति द्वारा होता है कहलाती हैं, तो क्या कहलाते हैं? स्वनिर्मित वस्तुएं, मानव निर्मित वस्तुएं या फिर प्राकृतिक वस्तुएं, या फिर चौथा विकल्प है यह सभी। उत्तर क्या हो जाएगा बताइए? उत्तर हो जाएगा प्राकृतिक वस्तुएं। वे वस्तुएं जिनका निर्माण प्रकृति द्वारा होता है प्राकृतिक वस्तुएं कहलाती हैं। अगला प्रश्न, रेगिस्तान में पाए जाने वाले पौधों की पत्तियां होती हैं रोएंदार, नुकीली, कांटेदार या फिर उपरोक्त सभी। रेगिस्तान में पाए जाने वाले पौधों की पत्तियां होती हैं, बताइए। उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। रोएंदार, नुकीली और कांटेदार रेगिस्तान में पाई जाने वाली पत्तियां होती हैं। अगला प्रश्न प्रश्न है, श्वसन क्रिया होती है जंतुओं में, पौधों में, उपरोक्त दोनों में या फिर इनमें से कोई नहीं। श्वसन क्रिया होती है, उत्तर हो जाएगा उपरोक्त दोनों में। जंतुओं और पौधों में श्वसन क्रिया होती है। अगला प्रश्न, सजीव वस्तुएं कहलाती हैं जो चलायमान नहीं होते, जो श्वसन क्रिया करती हैं, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। सजीव वस्तुएं क्या होती हैं? सजीव वस्तुएं होती हैं, उत्तर हो जाएगा जो श्वसन क्रिया करती हैं वो सजीव वस्तुएं होती हैं। सजीव वस्तुएं वो होती हैं जो श्वसन क्रिया करती हैं। अगला प्रश्न, मनुष्य की श्वसन प्रक्रिया में काम आने वाली गैस है ओजोन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ऑक्सीजन। मनुष्य की श्वसन प्रक्रिया में काम आने वाली गैस कौन सी है? उत्तर हो जाएगा ऑक्सीजन। अगला प्रश्न, जिन वस्तुओं का निर्माण मानव अपनी बुद्धि एवं विवेक से करता है उसे क्या कहते हैं? जिन वस्तुओं का निर्माण मानव अपनी बुद्धि एवं विवेक से करता है उसे क्या कहते हैं? मानव निर्मित वस्तुएं, प्राकृतिक वस्तुएं या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा मानव निर्मित वस्तुएं। अगला प्रश्न, पृथ्वी पर पाए जाने वाले पदार्थों को विभाजित किया जाता है सजीवों में, निर्जीवों में, मृतकों में या इन सभी रूपों में। पृथ्वी पर पाए जाने वाले पदार्थों को विभाजित कितने रूपों में किया गया है? उत्तर हो जाएगा इन सभी रूपों में, सजीवों, निर्जीवों, मृतकों में विभाजित किया गया है। अगला प्रश्न, पौधों में भोजन का संचयन होता है जाइलम द्वारा, फ्लोएम द्वारा, जड़ या फिर पैलिसेड। पौधों में भोजन का संचय होता है जाइलम द्वारा, फ्लोएम, फ्लोएम द्वारा, जड़ या फिर पैलिसेड। उत्तर हो जाएगा फ्लोएम द्वारा। पौधों में भोजन का संचयन होता है फ्लोएम द्वारा। अगला प्रश्न, उपापचय क्रिया होती है दो प्रकार की, तीन प्रकार की, एक प्रकार की या फिर चार प्रकार की। उपापचय क्रिया होती है दो प्रकार की, तीन प्रकार की, एक प्रकार या फिर चार प्रकार की। उत्तर हो जाएगा दो प्रकार की, उपचय और अपचय, दो प्रकार की उपापचय क्रिया होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में उभयचर प्राणी कौन है? खरगोश, चूहा, कछुआ या फिर गाय? निम्नलिखित में उभयचर प्राणी कौन है बताइए। उत्तर हो जाएगा कछुआ। कछुआ उभयचर प्राणी है। अगला प्रश्न, मछली में श्वास लेने के लिए कौन सा अंग पाया जाता है? फेफड़ा, गलफड़ा, त्वचा या फिर उपरोक्त सभी। मछली में श्वास लेने के लिए कौन सा अंग पाया जाता है? फेफड़ा, गलफड़ा, त्वचा या फिर उपरोक्त सभी। उत्तर हो जाएगा गलफड़ा। मछलियां गलफड़े से सांस लेती हैं। अगला प्रश्न, जिराफ एक बार में पानी का उपभोग कर सकता है? ग्यारह गैलन, चौदह गैलन, बारह गैलन या फिर ग्यारह गैलन। एक गैलन बराबर तो चार point five four six zero metre sorry litre. उत्तर हो जाएगा बारह गैलन। अगला प्रश्न, थर्मामीटर ताप का तापक्रम होता है centimetre, Celsius, ampere, kelvin. Thermometer ताप का ताप सॉरी मापक्रम होता है। थर्मामीटर ताप का मापक्रम होता है सेंटीमीटर, सेल्सियस, एम्पियर या केल्विन। उत्तर हो जाएगा सेल्सियस। अगला प्रश्न, विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है केल्विन, मोस, एम्पियर या फिर कैंडेला। विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है। उत्तर हो जाएगा एम्पियर। अगला प्रश्न, भौतिक मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में आता है सीजीएस, एफपीएस, एमकेएस या फिर एसआई। भौतिक मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में आता है। उत्तर हो जाएगा एसआई। अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में एसआई मात्रक आता है। रेन गेज क्या है? वर्षा मापी यंत्र, ताप मापी यंत्र, तापक्रम मापी यंत्र, विद्युत धारा मापी यंत्र या फिर भूकंप मापी यंत्र। वर्षा हो जाएगा, वर्षा मापी यंत्र होता है रेन गेज। अगला प्रश्न, एक गज बराबर होता है पाँच फुट, चार फुट, तीन फुट या फिर दो फुट। एक गज बराबर कितना फुट होता है बताइए। उत्तर हो जाएगा तीन फुट। एक गज बराबर तीन फुट। अगला प्रश्न, पहला रेन गेज कब निर्मित हुआ? सोलह सौ बासठ में, सोलह सौ पचास में, सोलह सौ पैंसठ में या फिर सोलह सौ चौंसठ में। क्रिस्टोफर बेन ने ब्रिटेन में बनाया था पहला रेन गेज। कब बनाया था? सोलह सौ बासठ में। सोलह सौ बासठ में पहला रेन गेज बनाया गया था ब्रिटेन में क्रिस्टोफर ब्रेन के द्वारा। अगला प्रश्न, गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? डाल्टन, न्यूटन, आर्किमिडीज या फिर डीवी। गति का नियम किसने दिया? उत्तर हो जाएगा न्यूटन। गति का नियम न्यूटन ने दिया। अगला प्रश्न, जब कोई गति सरल रेखा में चलती है तो वह गति क्या कहलाती है? घूर्णन गति, रेखीय गति, दोलन गति या फिर वृत्तीय गति? बताइए। उत्तर हो जाएगा रेखीय गति। अगला प्रश्न, चाल का सूत्र है चाल बराबर दूरी प्लस समय, चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी गुणे समय, इनमें से या फिर कोई नहीं। चाल का सूत्र क्या है? उत्तर हो जाएगा चाल बराबर दूरी बटे समय।
अगला प्रश्न, चाल के प्रकार हैं एक समान, औसत, असमान या फिर ये सभी। चाल के कितने प्रकार हैं? एक समान, औसत या फिर असमान। उत्तर हो जाएगा ये सभी चाल के प्रकार हैं। एक समान, औसत और असमान, ये तीनों चाल के प्रकार हैं। अगला प्रश्न, घर्षण बल निर्भर करता है क्षेत्रफल पर, आयतन पर, सतहों की प्रकृति पर या फिर इनमें से किसी में नहीं। घर्षण बल किस पर निर्भर होता है? उत्तर हो जाएगा सतहों की प्रकृति पर। घर्षण बल सतहों की प्रकृति पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न, पहलवान को भार उठाने में लगने वाला बल है पेशीय बल, विद्युत बल, चुंबकीय बल या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा पेशीय बल। पहलवान को भार उठाने में लगने वाला बल पेशीय बल। गति का प्रथम नियम है तो कौन सा है? जड़त्व का नियम, संवेग का नियम या फिर क्रिया प्रतिक्रिया का नियम या फिर उपरोक्त में सभी। उत्तर हो जाएगा जड़त्व का नियम। दूसरा नियम है संवेग का नियम और तीसरा नियम है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। अगला प्रश्न, मार्श गैस है नाइट्रोजन, मीथेन, ऑक्सीजन या फिर हाइड्रोजन। मार्श गैस निम्न में से कौन सी है? उत्तर हो जाएगा मीथेन। मीथेन एक मार्श गैस है, मीथेन मार्श गैस है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से यौगिक है जल, सोना, पीतल या फिर चांदी। निम्नलिखित में से यौगिक है जल, सोना, पीतल, चांदी। उत्तर हो जाएगा जल। जल एक यौगिक है। अगला प्रश्न, घुलनशील पदार्थों को द्रव से पृथक करने की विधि है छानना, निथारना, तलछटीकरण या फिर वाष्पन। बताइए। उत्तर हो जाएगा वाष्पन। घुलनशील पदार्थों को द्रव से पृथक करने की विधि है वाष्पन। अगला प्रश्न, दूध से क्रीम अलग करने की विधि है भारण, निथारण, अपकेंद्रण या फिर क्रिस्टलीकरण। बताइए। दूध से क्रीम अलग करने की विधि है अपकेंद्रण।